महीने की रीडिंग 100 यूनिट से कम तो क्यों आया बिजली का बिल? जी हाँ, ये अमित सिंह का कमेंट है। मैं गिरिडीह जमुआ से हूँ, मेरा 100 यूनिट से कम जल रहा है, फिर भी बिल क्यों आ रहा है सभी का?
रोना रोते हैं कि मेरा दो महीना छः महीना आठ महीना बाद ऊर्जा मित्र आया तो हमको बिल देना पड़ा। ऐसा नहीं है भैया, दो महीना पर निकला इसको फ्री मिला। यहाँ आप देख रहे हैं थर्टीन मंथ यानी तेरह महीना पे मिला, फिर भी बिलवा का मिला फ्री।
Jai Hind Dosto, मैं Electrician Saroj आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में हमारा टॉपिक है महीने की रीडिंग 100 यूनिट से कम तो क्यों आया बिजली का बिल। जी हाँ, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हमारे झारखंड राज्य में 100 यूनिट बिजली अभी फ्री दिया जा रहा है, <clears throat> जिसको बढ़ाकर अब 125 यूनिट करने का प्रस्ताव भी पास हो गया है, लेकिन अभी लागू नहीं हुआ है। फिलहाल 100 यूनिट बिजली ही फ्री दिया जा रहा है अभी तक का अपडेट के अनुसार। तो दोस्तों, इसी से रिलेटेड ये टॉपिक है और अभी मैं आप लोगों को ये बता दूं कि ये वीडियो कमेंट आने के बाद बनाई गई है। बहुत सारे उपभोक्ताओं का ये सवाल था, जैसा कि स्क्रीन में आप लोग देख सकते हैं। मैं कुछ कमेंट आप लोगों को दिखाना चाह रहा हूं, तो ये साइड में आप स्क्रीन में देख लीजिए। ये अमित सिंह का कमेंट है, मैं गिरिडीह जमुआ से हूं, मेरा 100 यूनिट से कम जल रहा है, फिर भी बिल क्यों आ रहा है सभी का। ठीक है, इन्होंने सवाल किया था कि इनका रीडिंग जो है, ऊर्जा मित्र जो पर्ची निकाल के देता है, 100 यूनिट से रीडिंग कम है, जैसा कि इनको बिल फ्री मिलना चाहिए, 100 यूनिट से कम है, लेकिन इनको बिल बन के आया, तो ऐसा क्यों हुआ, इसी पे हम लोग बात करने वाले हैं। एक और कमेंट है, शंकर टेक करके हैं, और इनका भी कमेंट है कि बिजली बिल में के डब्ल्यू एच सौ यूनिट से कम होने पर भी बहुत लोगों का बिल आ रहा है, समझ में नहीं आ रहा है सर ऐसा क्यों, प्लीज इस पे कोई वीडियो बनाइए। हालांकि मैंने इनका कमेंट पर रिप्लाई भी किया हुआ था कि धन्यवाद भाई, मैं प्रयास करूंगा बहुत ही जल्द इस टॉपिक पर वीडियो अपलोड करूं, जिससे कि आपको और साथ ही सभी उपभोक्ता भाइयों को उचित मार्गदर्शन मिले।
वीडियो से हाँ।
जी हालांकि बहुत सारे कमेंट है मेरे पास, लेकिन मैं ज़्यादा कमेंट नहीं दिखा पाऊंगा, वीडियो लंबी हो जाएगी। एक और कमेंट आखिरी में दिखाना चाहूँगा इससे रिलेटेड, स्वाति कुमारी जी हैं कोई, इन्होंने कमेंट किया है कि ये वीडियो बहुत ही अच्छा है, एक वीडियो बनाइए, 100 यूनिट से कम रीडिंग आने के बाद भी बिल क्यों आ जा रहा है। हालांकि मैं कुछ दिन पहले एक वीडियो अपलोड किया हुआ था कि 100 यूनिट बिजली का लाभ लेने के लिए किस इक्विपमेंट को आपको कितना देर चलाना है। हालांकि वो वीडियो आप लोग अभी नहीं देखे होंगे तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो में लिंक डाल दूंगा, देख लीजिएगा, ऑलरेडी चैनल में वीडियो है।
तो जैसा कि टॉपिक आप लोग देख पा रहे हैं, अब इस, इसके बाद मैं कोई कमेंट दूसरा नहीं दिखाऊंगा, जैसा कि वीडियो लंबी हो जाएगी। तो चलिए हम लोग टू द पॉइंट आते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कि महीने की रीडिंग 100 यूनिट से कम तो क्यों आया बिजली का बिल, इसी टॉपिक में हम लोग बात करने वाले हैं। तो दोस्तों हम लोग टॉपिक पर आते हैं कि इसको समझने के लिए हमको किन किन पॉइंट को समझना होगा। तो सबसे पहले तो आप लोग ये समझ लीजिए कि 100 यूनिट जो बिजली फ्री दी जाती है, 100 यूनिट आप लोग अधूरा जानते हैं, 100 यूनिट फ्री दी जाती है, उसका एक प्रोसेस है, वो बिजली आपको 30 दिन में दी जाती है। ये बातें मैं डिटेल के साथ समझाऊंगा, वीडियो में लास्ट तक आप लोग बने रहे। एक बार वीडियो देखने के बाद दोबारा देखने की जरूरत आप लोगों को नहीं पड़ेगी, ना किसी से पूछना पड़ेगा। तो इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, आप लोग एक चीज़ क्लियर समझ लीजिए। मैं यहाँ पे देखिए छः उपभोक्ताओं का डाटा दिया हुआ हूँ आप लोगों को समझाने के लिए ही मैं क्या आगे बात करूँगा। तो ये पहला कंज्यूमर है, इनका रीडिंग जो है इक्यासी यूनिट है, एक महीना का बिल है। इनको क्या हुआ, ये तो सौ यूनिट से कम है तो इनको फ्री मिलना चाहिए, लेकिन इनका बिल लगा, यहाँ मैंने स्टेटस दिया हुआ है, इनको बिल देना पड़ा। एक उपभोक्ता है जिनका महीने की रीडिंग 85 यूनिट, पचासी यूनिट है, इन्होंने भी बिल दिया, यानी कि इनका भी बिल जनरेट हो गया। जैसा कि 100 यूनिट से कम है तो इनको बिल नहीं लगना चाहिए, तो फ्री आना चाहिए था। अब एक उपभोक्ता है जिनका बिजली यूनिट है महीने का 90, इनका भी एक महीने का बिल है, लेकिन इनको फ्री मिला, यानी यहाँ इक्यासी और पचासी जो कि 90 से कम है, इनको बिल देना पड़ा और ये 90 वाले को बिल नहीं देना पड़ा, इनको बिजली फ्री मिल गया। कैसे मिला, कंफ्यूजन तो है। अब इनको छोड़िए ना, इनका रीडिंग देखिए ना 110 यूनिट है, एक महीने का बिल है, इनको भी बिल फ्री मिला। बहुत सारे उपभोक्ता क्या होते हैं ना, मैं इस पर बात बोलना चाहूँगा। बहुत सारे लोगों ने मेरे से बोला, हालांकि झारखंड बिजली विभाग में मैं भी कार्यरत हूँ, तो बहुत सारे मेरे उपभोक्ता हमसे बोले कि सर एक सौ दस यूनिट मेरा रीडिंग आने के बाद भी बिलवा हमको फ्री मिला है, कोई दिक्कत नहीं। बहुत सारे लोग जानते हैं क्या है, पड़ोसियों से डर से नहीं बताते हैं, कहीं उनको लगता है कि गलती से बिजली विभाग हमको सौ यूनिट से ज़्यादा पे भी बिलवा फ्री दे दिया है। अब वो बकलोल लोगों को क्या बताया जाए कि ऐसा कुछ नहीं है, एक सिस्टम है जिसको ये फॉलो करते हुए 110 यूनिट पे इनको फ्री बिल मिला है, उसी सिस्टम पे हम बात करेंगे। और उनको छोड़िए ना, यहाँ देखिए एक सौ बावन यूनिट इनका रीडिंग है और इनको बिल मिला फ्री, लेकिन बिलवा कितना है, दो महीना का है। दो महीना पे बिलवा निकला एक सौ बावन यूनिट का, फिर भी इनको बिलवा फ्री मिला, सौ यूनिट से ज़्यादा है ना। अब यहाँ देखिए, यहाँ एक उपभोक्ता है जिनको तेरह महीना बाद बिल निकला। बहुत आदमी रोना रोते हैं कि मेरा दो महीना, छः महीना, आठ महीना बाद ऊर्जा मित्र आया तो हमको बिल देना पड़ा। ऐसा नहीं है भैया, दो महीना पर निकला इसको फ्री मिला। यहाँ आप देख रहे हैं थर्टीन मंथ यानी तेरह महीना पर मिला, फिर भी बिलवा का मिला फ्री।
नब्बे यूनिट मात्र इनका चला हुआ था। टेंशन नहीं लीजिए, मैं सबूत दिखाऊंगा, बिल का प्रूफ मैं आपको दिखाऊंगा, एक एक बिल का, ये छह बिल का मैं सबूत दिखाऊंगा। इससे पहले कि इस पॉइंट पे मैं आ जाता हूं अभी, तो सबसे पहले क्या है कि फ्री यूनिट का सिस्टम को समझने के लिए आपको एक सौ यूनिट फ्री बिजली का जो योजना है इसको समझना होगा, योजना की नियम और शर्तों को समझना होगा कि 100 यूनिट जो फ्री योजना झारखंड में चल रही है इसका शर्त क्या है। ये योजना लगभग लागू हुई थी जुलाई अगस्त 2022 के आसपास। बहुत सारे उपभोक्ताओं को जो कि सिस्टम को फॉलो कर रहे हैं, जिनका कंज्यूमर आईडी सिस्टम को फॉलो कर रहा है फ्री योजना का, इसमें कोई ऐसा ट्रिक नहीं है या कोई ऐसा शेड्यूल्ड नहीं है कि बिजली विभाग वाले या ऊर्जा मित्र जानबूझकर आपको बिजली बिल फ्री दे सकता है या आपको फ्री का दायरे में नहीं रख सकता है। हाँ, एक कंडीशन है, वो भी मैं लास्ट में बताऊंगा कि किस कंडीशन में ऊर्जा मित्र की वजह से आपको फ्री मिलना चाहिए लेकिन फ्री नहीं मिलता है, वो बाद में मैं लास्ट में वीडियो को बताऊंगा। अभी फिलहाल चलिए टू द पॉइंट हम लोग बात करते हैं। तो दोस्तों, योजना की नियम और शर्तों को हम लोग समझते हैं, वन बाय वन करके हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नियम एवं शर्तें, term and condition. Term and condition क्या है, बिजली फ्री मिलने का, वो चीज़ हम लोग समझते हैं। सौ यूनिट वाला भूल जाइए, ठीक है। अब यहाँ समझिए कि टर्म एंड कंडीशन क्या है, जिसके अनुसार बिजली विभाग का जो सॉफ्टवेयर है आपके बिल को फ्री मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए डिसाइड करके बिल जनरेट करता है या फ्री करता है। ये देखिए, तो पॉइंट नंबर वन को हम लोग क्लियर करते हैं। इसमें आप देख सकते हैं ये योजना केवल घरेलू उपभोक्ताओं के लिए है। ये योजना केवल है घरेलू उपभोक्ताओं के लिए है। जैसे कि बहुत सारा टैरिफ होता है, कमर्शियल होता है, एग्रीकल्चर होता है, उस पर हम बात नहीं करेंगे। केवल ये समझ लीजिए घर का यूज के लिए जो कनेक्शन है, चाहे वो ग्रामीण क्षेत्र का हो या शहरी क्षेत्र का हो, सौ यूनिट बिजली फ्री सबको मिलेगा घरेलू उपभोक्ताओं को। और दूसरा जो कंडीशन है वो यही है, इसी को आपको बेसिकली समझना है, इसी के आधार पर फ्री बिजली मिलता है, ये समझ लीजिएगा तो आप फ्री योजना को समझ जाइएगा। ये क्या है दूसरा कंडीशन, प्रतिदिन विद्युत खपत यानी कंजप्शन जो है 3.33 यूनिट के आधार पर, यानी कि 3.333 यूनिट औसत के अनुसार 30 दिन में 100 यूनिट, यानी कि पर डे का औसत आपका 3.33 यूनिट होना चाहिए। इस आधार पे बिजली बिल आपका एक महीना में निकले, दो महीना में निकले, छः महीना में निकले, कभी भी निकले, लेकिन पर डे जब औसत निकालिएगा तो इससे ज़्यादा औसत पर डे का नहीं होना चाहिए। ये आप अच्छी तरह समझिएगा। इस स्टेप के बाद जब मैं बिलिंग के बारे में समझाऊंगा छः कंज्यूमर का, तो आप बहुत ही बारीकी से समझिएगा, अभी अटपटा लगेगा लेकिन वीडियो में बने रहें, ठीक है।
अब अब एक सवाल आपके मन में आता होगा कि ये कैसे हम पता करेंगे कि ये हमारा पर डे का यूनिट कंजप्शन कितना है। इसी इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, आप लोगों का मदद करने के लिए मैंने एक सुविधा बना दिया, इस पूरे सिस्टम को एक फार्मूला पे सेट कर दिया है। आप अपना पर डे कंजप्शन को निकाल सकते हो और आसानी से, कोई भी, चाहे वो पढ़ा हो या कम पढ़ा हो, ज़्यादा पढ़ा हो, कोई भी हो, आसानी से आप निकाल सकते हैं। थोड़ा बहुत कैलकुलेशन का जरूरत है। तो फार्मूला क्या है, प्रतिदिन औसत खपत, एवरेज कंजप्शन पर डे। प्रति, प्रतिदिन औसत खपत निकालने के लिए आपको क्या करना है, खपत इकाई यानी कंजप्शन यूनिट, माने कितना यूनिट जब आपको ऊर्जा मित्र बिजली का बिल देगा तो कितना यूनिट आपका कंजप्शन है उसमें लिखा रहता है, बिल में सारा डिटेल रहता है। क्योंकि बिल की पर्ची को कैसे पढ़े इसका भी वीडियो मैं अभी कुछ दिन पहले अपलोड किया हुआ हूं। अगर आप कंजप्शन या बिल का रसीद पढ़ने नहीं आता है तो वो वीडियो आप देख लीजिए, ये वीडियो को समझने में बहुत मदद आएगी, ठीक है। तो अभी क्या है कि कंजप्शन यूनिट यानी कंजप्शन यूनिट में बिलिंग अंतराल, बिलिंग गैप से भाग देंगे। दोनों का मतलब क्या हुआ कि कितना यूनिट आपका चला है और बिल जो है कितना दिन में निकला है, ये दोनों चीज अपना बिल का रसीद से आप पता कर सकते हैं, ये डाटा रहता है, जैसा कि मैं इसके बाद बताने वाला हूं आपको। तो I hope कि आप ये सिस्टम को समझ गए होंगे। अब हम लोग नेक्स्ट पेज पे चलते हैं और लास्ट और फाइनल पेज पर, जिसके बारे में बात करके सारी चीज़ों को हम लोग क्लियर कर लेंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, हमने फाइनल पेज यानी आखिरी पेज चार्ट बना लिया है। ये छः उपभोक्ताओं का बिलिंग चार्ट है, जो कि मैं लाइव, देखिए बिना सबूत का आजकल किसी बात का कोई वैल्यू नहीं है, इसलिए दोस्तों मैं ये एक एक सबूत के साथ आपको दिखाते जाऊंगा, आप वीडियो में बने रहें। तो अभी आप साइड में स्क्रीनशॉट मैं दिखाऊंगा, उसके बाद इस पे हम डिस्कस करेंगे। तो हमने जो लिया हुआ है, लिया है चार्ट में क्या हमारा हेडिंग है, सीरियल नंबर का एक कॉलम है, ये है डेट ऑफ करेंट रीडिंग, यानी किस दिन आपको बिजली बिल ऊर्जा मित्र के द्वारा दिया जा रहा है, ये होता है करेंट रीडिंग।
आप देख
और डेट ऑफ प्रीवियस रीडिंग यानी पिछला जो बिल था किस महीना में किस तारीख को निकला हुआ था, वो होता है डेट ऑफ प्रीवियस रीडिंग। और जब ये बिल निकला था तो दोनों का बीच का डिफरेंस कितना यूनिट यानी कंजप्शन यूनिट कितना था, ये सारा का सारा बिजली रसीद में ही रहता है। जो वीडियो मैंने बताया उसमें सारा चीज़ है, वो वीडियो आप देख लीजिएगा। उसके बाद होता है बिलिंग गैप। अभी बिलिंग गैप का मतलब हो गया कि जो बिल निकला कितने दिन पे निकाला गया है, मतलब कितने दिन का बिल है। तो इसको निकालने का सिंपल उपाय है कि डेट ऑफ प्रीवियस रीडिंग में डेट ऑफ प्रीवियस रीडिंग और डेट ऑफ करेंट रीडिंग का बीच का अंतर निकाल लीजिएगा, इसी को बोलते हैं बिलिंग गैप डेज, कितना दिन का गैप में बिल निकला है, ठीक है। तो ये दोनों को माइनस करके गैप निकल जाएगा कितना दिन में, जरूरी नहीं है। देखिए
बिलिंग का जो नियम है, बिलिंग मतलब 21 दिन बाद, एक कम से कम 21 दिन, 21 दिन के अंदर बिलिंग नहीं निकल सकता है। ऊर्जा मित्र चाहे तो 21 दिन के बाद आपका बिल मार सकता है। ऐसे बिल वो 30 दिन पे भी मार सकता है, 35 दिन पे भी मार सकता है, 40 दिन पे भी मार सकता है। जरूरी नहीं है कि 30 दिन पे ही बिल निकलेगा। तो ये चीज़ समझ लीजिए कि कम से कम 21 दिन और ज़्यादा से ज़्यादा कितना दिन पे भी वो बिल मार सकता है, ये चीज़ आप समझ लीजिए। बहुत सारे लोगों का कहना है कि 30 दिन से पहले बिल निकाल दिया इसलिए लग रहा है, तो उसको भी मैं साबित करूंगा ऐसा कुछ नहीं है। 20 दिन 21 दिन पे भी बिल निकाल देगा ना तो भी आपको फ्री मिलने लायक रहेगा कंजप्शन, तो फ्री मिलेगा, ठीक है, उसको मैं दिखा रहा हूँ। तो आप ये चीज़ देख लिए, बिलिंग गैप ऑफ हो गया कि average unit consumption per day, मतलब एक दिन में आपका कितना यूनिट कंजप्शन हुआ है वो बिल का रसीद से ही आप पता कर सकते हैं। जब बिल ऊर्जा मित्र आपको देगा उसमें आखिरी बिल आप चेक कर सकते हैं। तो पर डे का कंजप्शन निकालने का आपका जो तरीका है कि आप जो पर डे कंजप्शन निकालने के लिए ओवरऑल कंजप्शन माने यूनिट कितना खपत हुआ है, उसमें कितना दिन पे बिल निकला है। जैसे मान लीजिए कि 81 यूनिट आपका कंजप्शन है और ये बिल निकला है 24 दिन पे, तो 24 से 81 में भाग दीजिएगा तो ये वाला जो पर डे एक दिन का यूनिट निकल के आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह सबको बैठाया गया है। अब मान लीजिए कि ओवरऑल क्या मैंने फार्मूला में टर्म एंड कंडीशन में दिखाया था कि इस औसत पे 30 दिन में कितना हो रहा है, वो 100 को पार नहीं करना चाहिए। तो एक दिन में इतना, तो अब 30 दिन में कितना, एक कॉलम है total unit of 30 days bill status, ठीक है। तो अब मान लीजिए एक दिन में इतना, तो इतना यूनिट को 30 से जब मल्टीप्लाई करिएगा तो ये यहाँ पे आएगा 101 यूनिट, यानी कि 100 यूनिट से पार कर गया, इसलिए ये बिल आपको देना पड़ रहा है। तो एक एक चीज मैं आपको दिखा दूं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बिल का प्रूफ दिखा रहा हूं, जिस बिल का मैं बात कर रहा हूं। तो ये मेरा स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू हो गया, साइड में आप लोग पहले कंफर्म कर लीजिए। जैसा कि देखिए मैं आपको दिखा रहा हूं, नीचे लिखा हुआ है देखिए, डेट ऑफ प्रीवियस रीडिंग पच्चीस चार दो हज़ार तेईस, पच्चीस चार दो हज़ार तेईस, डेट ऑफ करेंट रीडिंग उन्नीस पाँच दो हज़ार तेईस, ठीक है। अब हम लोग देख रहे हैं डिफरेंस यूनिट, तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है डिफरेंस यूनिट, यहाँ पे आप देख सकते हैं डिफरेंस यूनिट स्क्रीन में हम दिखा रहे हैं, डिफरेंस यूनिट 81, ठीक है, 81। और बिल गैप, बिल गैप वहीं बोला मैंने कि इसमें से इसको घटा दीजिएगा, बिल गैप आपका आ जाएगा, ठीक है, आप उसको कर सकते हैं, मैंने कैलकुलेशन किया हुआ है। और यहाँ इसको इसमें भाग देंगे तो इतना आ जाएगा, और एक दिन का इतना यूनिट तो 30 दिन का यूनिट इसका क्या हुआ, माने इसका जो कंजप्शन है ये पर डे के हिसाब से कितना होना चाहिए, 3.333 यूनिट, लेकिन यहाँ कितना चला गया 3.37, यहाँ तक ठीक है, लेकिन यहाँ 7 हो गया जो कि 3 से ज़्यादा है। इसलिए क्या हुआ कि इनका जो 30 दिन में कंजप्शन का एवरेज है जिस आधार पे बिल तो इनका 24 दिन में ही निकला, लेकिन जिस आधार पे ये कंजप्शन कर रहे हैं, 24 दिन में इनका इतना हो गया था, तो इनका जो कंजप्शन का आधार था एक दिन में ये इतना यूनिट का खपत कर रहे थे, तो अगर इनका बिल 30 दिन पे भी निकलता तो 101 यूनिट हो जाता, यानी कि 100 यूनिट को पार कर जाता है। इसलिए क्या हुआ, इनका बिल निकल गया, ठीक है। और यहाँ प्रूफ में आप देख सकते हैं इनका बिल निकला हुआ है। यहाँ आपको हम दिखा रहे हैं, यहाँ देखिए टोटल असेसमेंट पाँच सौ पच्चीस रुपया, गवर्नमेंट सब्सिडी माइनस तीन सौ बत्तीस रुपया, यानी कि फ्री के दायरा से बाहर चले गए। 100 यूनिट फ्री के बाद सब्सिडी है, 100 यूनिट से लेकर 400 यूनिट तक कुछ सब्सिडी है, कुछ परसेंट, तो उस पर हम लोग किसी और वीडियो में बात करेंगे, अभी केवल फ्री को समझना है। तो देखिए 525 का इनका टोटल असेसमेंट है, सब्सिडी मात्र 332 का मिला, यानी इनको फ्री नहीं मिला। अगर फ्री मिला होता तो 525 का इनको टोटल, अ, सब्सिडी मिल जाता, ठीक है। तो इनका फ्री नहीं मिला। अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट इनका बिल, तो इनका ओपन कर लेते हैं हम बिल को, लाइन में आप लोग बने रहें। तो आप लोग देख सकते हैं अब इस बिल के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये बिल भी आप ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखिए साइड में, यहाँ पे लिखा हुआ है डेट ऑफ प्रीवियस रीडिंग 29 जून 2023, 29 जून 2023 मैंने यहाँ लिखा हुआ है। डेट ऑफ करेंट रीडिंग इक्कीस सात दो हज़ार तेईस, इक्कीस सात दो हज़ार तेईस, ठीक है। अब यहाँ आप देख सकते हैं डिफरेंस यूनिट भी यहाँ लिखा हुआ है 85, तो मैंने भी लिखा हुआ है 85, ठीक है। अब क्या है, अब बिल गैप, बिल गैप जैसा कि मैंने आपको बताया कि बिल गैप को इसमें से इक्कीस सात दो हज़ार तेईस में से उनतीस जून 2023 को घटाइएगा तो आपका जो बिल गैप 22 आएगा, यानी कि इनका बिल जो है 22 दिन पे ही निकाल दिया गया है। तो अब 85 में एक दिन का हम लोग औसत निकालेंगे कि पर डे के आधार पे इनका क्या कंजप्शन है, मतलब एक दिन में इनका कितना खपत हुआ है इस आधार पे। तो जैसे ही 85 में 22 से भाग देंगे तो हमारा आ जाएगा 3.863। ये तो 100 यूनिट से कम है, लेकिन बिजली बिल इनका 22 दिन पे निकाल दिया गया, जिसके कारण इनका पर डे का कंजप्शन है यहाँ पे 3.8 आ गया, जैसा कि हम लोगों को 3.33 चाहिए लेकिन आ गया 8। तो एक दिन में 3.86 यूनिट इस कंज्यूमर का कंजप्शन है, ठीक है। तो इस आधार पे 30 दिन को इसमें 30 दिन से गुना करिएगा तो ये आ जाएगा 115 यूनिट। तो जैसे ही बिजली विभाग का सिस्टम में 115 यूनिट काउंट किया, वो क्या किया, बिल जनरेट कर दिया। 100 यूनिट से डाटा कम है, लेकिन बिल जो है इनका क्या है, 30 दिन पे नहीं निकला है, 22 दिन पे निकला है, इसलिए इनको बिल देना पड़ा। तो इनका भी असेसमेंट आप देखिए, इनका टोटल असेसमेंट बना, अ, 572 का, सब्सिडी मिला 348 का, यानी 100% सब्सिडी इनको भी नहीं मिला, इनको बिल बना है, ठीक है।
अब हम लोग बात करेंगे, देखिए एक यहाँ पे आप लोग सोच सकते हैं कि भैया कहीं ना कहीं ये बात तो है कि 24 दिन पे बिल मार दिया, 22 दिन पे बिल मार दिया, तो 30 दिन पे मारना चाहिए। जब 30 दिन पे फ्री है तो 30 दिन पे मारना चाहिए ना। तो हो सकता है कि मेरा 30 दिन से पहले बिलवा मार दिया इसलिए फ्री नहीं मिला हो, तो ऐसा कुछ भैया नहीं है। बिल आपका सिस्टम है कि 21 दिन के बाद कभी भी निकाला जा सकता है, लेकिन औसत यूनिट आपका रहना चाहिए क्या, 3.333 यूनिट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसको क्लियर करने के लिए मैंने एक बिल लिया, ये वाला, ठीक है। ये बिल भी आपका 90 यूनिट चला है 28 दिन में, लेकिन ये बिल आपको फ्री मिला है। 100 यूनिट से कम है फिर भी फ्री 28 दिन में निकला है, 30 दिन से पहले बिल निकला है फिर भी फ्री मिला है। चलिए इसका हम सबूत आपको दिखाते हैं, बिना सबूत का तो कुछ होने वाला नहीं है आजकल। तो एक बिल आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है बिल इशू डेट को छोड़ दीजिए, date of previous reading, date of previous reading आपका 24/10/2023, यहाँ भी है 24/10/2023। डेट ऑफ करेंट रीडिंग 21/11/2023, 21/11/2023। यहाँ पे डिफरेंस यूनिट 90, जैसा कि हमने यहाँ 90 आप लोगों को दिखाया हुआ है। अब देखिए, अब इसका जो बिलिंग गैप निकालिएगा तो ये होगा 28 डेज यानी 28 दिन। अब इनका देखिए, इनका यहाँ पे टोटल असेसमेंट जैसा कि आप देख पा रहे हैं 603 रुपया है और गवर्नमेंट का सब्सिडी 603 रुपया का पूरा का पूरा मिल गया, यानी कि ये वाला बिल जो है टोटली फ्री मिला। लेकिन क्यों फ्री मिला, अब देखिए इनका जब 90 में 28 से भाग दीजिएगा तो इनका जो कंजप्शन का आधार है पर डे 3.214 यूनिट, यानी कि 3.33 यूनिट से ये कम है। तो एक दिन का यूनिट इतना, तो 30 दिन में कितना, तो एक दिन में 3.214, तो 30 दिन में 96 यूनिट। यानी बिजली विभाग का सिस्टम काउंट किया कि ये फ्री देने के लायक है क्योंकि इसका 30 दिन ओवरऑल देखा जा रहा है तो 96 यूनिट ही मात्र इसका जा रहा है, इसलिए क्या हुआ, इनको बिल फ्री दिया गया। चलिए एक समस्या और होता है कि बहुत सारे, जैसे कि मैंने वीडियो में पहले भी बताया हुआ था कि बहुत सारे उपभोक्ताओं का 100 यूनिट पार होने के बाद भी बिल फ्री मिलता है। जैसा कि इस उपभोक्ता को आप देख सकते हैं 110 यूनिट इनका रीडिंग बिल में आया पर्ची में, और इनका बिल मिल गया फ्री। जब इनका बिल फ्री मिला तो पता ही अगल बगल किसी को बताया नहीं, गोतिया उतिया को भी नहीं बताया। इनको लगा कि बिजली विभाग जो है ना गलती से हमको फ्री दे दिया, अगर बगल वाला को बोलेंगे तो वो मेरा बिलवा जाके कंप्लेन करके निकलवा देगा। अब क्या बोलेंगे उनको, ऐसा कुछ नहीं है भैया, आपका 110 यूनिट भले ही मिला है लेकिन आप उस दायरे में हैं। अब उस दायरे में कैसे हैं आप लोग सबूत देखिए, सबूत पे हम बात करेंगे, ऐसे कोई बात करेंगे नहीं। चलिए अब यहाँ देखिए, इनका मैंने बिल खोल लिया है। आप जैसे कि देख सकते हैं डेट ऑफ प्रीवियस रीडिंग है इनका 24/3/2023, 24/3/2023, ठीक है। और डेट ऑफ करेंट रीडिंग 28/4/2023, 28/4/2023, ठीक है।
अब इनका जो डिफरेंस यूनिट है 110, जैसे कि मैंने यहाँ 110 लिखा हुआ है। लेकिन दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, इनका पर डे का कंजप्शन निकालने के लिए हम लोग बिलिंग गैप निकालेंगे। तो 28 चार 2023 और 23 में और 24 तीन 2023 को घटाएंगे तो 35 डेज, यानी ऊर्जा मित्र कहीं पिकनिक वगैरह पे चल गया था इनके टाइम में, ठीक है। तो ये बिल क्या है, 35 दिन पे निकला, 35 डेज पे ये बिल निकला। तो इनका पर डे जो कंजप्शन निकला 110 में 35 से आप भी डिवाइड करके देखिएगा, मोबाइल में भी भाग कर सकते हैं। तो पर डे कंजप्शन कितना आएगा, 3.142 यूनिट, यानी कि 3.33 से कम है, यहाँ 142 है। तो मान लीजिए कि एक दिन में इतना, तो 30 दिन में कितना, तो 30 दिन में 94। तो 94 क्या है, इनका 100 यूनिट से जो औसत है कंजप्शन का कम है, इसलिए इनको बिल फ्री दिया गया। चलिए एक उपभोक्ता का और किसी किसी का मन में एक कंफ्यूजन रहता है, जैसे कि मेरा जो बिजली बिल है हर महीना नहीं निकाला जाता है, 2 महीना, 6 महीना, 4 महीना, 8 महीना पर निकाला गया, उसके वजह से हमको बिजली क्या हुआ, बिल चुकाना पड़ा। तो एक उपभोक्ता का आप देखिए, इनका बिजली बिल 2 महीना पर निकाला गया, एक सौ बावन यूनिट का निकाला गया, फिर भी इनको बिजली फ्री मिला, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि अब देखिए इनका आप देख सकते हैं डेट ऑफ प्रीवियस रीडिंग कितना है, 22 जून 2023, तो 22 जून 2023 और डेट ऑफ करेंट रीडिंग 27 आठ 2023, ठीक है। और इनका जो बिलिंग गैप, ये बिलिंग गैप निकालिएगा, ये जून और ये अगस्त, तो ये 66 डेज माने छाछठ दिन आ रहा है, लगभग 2 महीना पे इनका बिल निकाला गया। लेकिन इनका जो कंजप्शन है एक सौ बावन यूनिट, मात्र एक सौ बावन यूनिट, जैसा कि बिल में आप देख सकते हैं यहाँ एक सौ बावन यूनिट डिफरेंस इनका आ रहा है। और इनका अब इस अनुसार छाछठ से एक सौ बावन यूनिट में भाग दीजिएगा पर डे का कंजप्शन निकालने के लिए, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे two, two point three zero three, यानी कि थ्री से कम, टू यहीं पे टू हो गया, 2 यूनिट पर डे के अनुसार इनका कंजप्शन है। तो आप देख सकते हैं कि एक दिन में इतना, तो 30 दिन में कितना, 30 दिन में सिक्सटी सिक्स मतलब सिक्सटी नाइन, मात्र उनसत्तर यूनिट इनका, अ, 30 दिन में एवरेज जा रहा है, तो 100 यूनिट से कम जा रहा है, तो इनको भी बिल फ्री मिला। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे टोटल असेसमेंट जो है नौ सौ सतहत्तर रुपया का, सब्सिडी मिला नौ सौ पाँच रुपया का। तो ये देखिए इनको पूरा मिला है। इनका जो सत-, सत-, बहत्तर रुपया जो है इनका पहले से बकाया होगा, तो इसमें ऐड कर दिया है। लगभग यहाँ इनको सब्सिडी 905 का मिल चुका है, पहले का इनका सत्तर बहत्तर रुपया ड्यूज होगा, एरियर होगा, वो इसमें डाल दिया है। तो इनका भी बिल फ्री ही है। अब देखिए 2 महीना बाद वाला का बिल फ्री है,
अब एक आखिरी और लास्ट हम लोग देखेंगे कि ये जो बंदा है, इनका जो बिल निकला है तेरह महीना बाद बिल निकला और ये बिल इनका फ्री मिला। तो तेरह महीना इनका बिल निकलने का रीजन क्या था कि लोग कनेक्शन करवा के और कहीं बाहर चले गए थे, जैसा कि बहुत लोग चले जाते हैं और बोलते हैं कि मेरा घर बंद था फिर भी हमको बिजली विभाग द्वारा बिल दे दिया गया। ठीक है, ऊर्जा मित्र आपका घर नहीं गया, आपका रीडिंग को चेक नहीं किया और आपका मीटर चला हुआ है कम, उस केस में वो मार दिया ज़्यादा, तो उसमें बिल निकल जाता है। ये गलती है कि आपका घर बंद है, ऊर्जा मित्र एवरेज में अंदाजे में मीटर मान लीजिए कि पाँच यूनिट चल रहा है, वो मार दिया पाँच सौ यूनिट, तो बिलवा तो भैया बन जाएगा ना। लेकिन हम यहाँ जन्मीन चीज़ का बात करते हैं, हालांकि उस केस में बिल का करेक्शन आपका हो जाएगा, आवेदन दीजिएगा, बिल सुधार हो जाएगा। लेकिन हम जन्मीन बात कर रहे हैं, ऊर्जा मित्र जो फोटो खींच के मीटर से बिल निकालता है के डब्ल्यू एच के अनुसार, उसका हम बात कर रहे हैं। तो ये जब तेरह महीना बाद आए, इनका बिल तेरह महीना बाद निकाला गया, तो ये सबूत देखिए इनका, डेट ऑफ प्रीवियस रीडिंग नौ नौ दो हज़ार बाईस, जैसा कि हमने लिखा हुआ है नौ नौ दो हज़ार बाईस, डेट ऑफ करेंट रीडिंग चौबीस दस दो हज़ार बाईस, दो हज़ार तेईस, नौ नौ दो हज़ार बाईस, इसका गैप निकालिएगा तो ये टोटल चार सौ दस दिन हो रहा है, चार सौ दस दिन, एक साल से ज़्यादा, यानी तेरह महीना। अब देखिए चार सौ दस दिन से नब्बे में भाग दीजिएगा, क्योंकि इतना कंजप्शन जो है चार सौ दस दिन का है, तो एक दिन का निकालने के लिए इसमें इससे भाग दीजिएगा तो ये आएगा पॉइंट, यानी zero point two one nine, माने एक यूनिट से बहुत ही कम है, यानी कि एक दिन में इतना, ठीक है, एक दिन का औसत इतना, तो तीस दिन में कितना, एक सौ यूनिट तक ये कर सकते हैं, मतलब एक महीना में एक सौ यूनिट ये फ्री ले सकते हैं, लेकिन मात्र साढ़े छः यूनिट ही ये कंजप्शन किए हैं, इसलिए विद्युत विभाग का जो सिस्टम है वो इनको बिजली फ्री दिया है। तो दोस्तों ये कुछ बिल रहा, जैसा कि मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग झारखंड बिजली विभाग का एक सौ यूनिट फ्री योजना को अच्छी तरह से समझ गए होंगे। अब आपका कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। मैंने तो प्रयास किया, परंतु अगर आप लोगों का कोई भी कंफ्यूजन फिर भी रह गया हो तो आप हमको कमेंट कर सकते हैं, मैं पूरी तरह से उसको क्लियर करने का प्रयास करूंगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले दोस्तों, बहुत मेहनत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में और आप लोगों के लिए, तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, परिवार से जुड़ जाए, अपना प्यार हमको दीजिए, अपना सपोर्ट हमको दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक विदा लेते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।